एक गाउं में एक किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था एक दिन वह किसान अपने खेतों की करब चा रहा था तभी उसे एक गड़ी में से आवाज आती है अरे ये कैसी आवाज है? लगता है कोई कुट्टे का बच्चा है जो मुसीबत में है मुझे इसे बचाना होगा नहीं तो ये मर जाएगा फिर वह बढ़ी में जांक कर देखता है तो उसे वहाँ एक छोटासा कुट्टे का बच्चा दिखाई देता है वह उसे देखकर दंग रह जाता है उसका रंग नीला होता है ये तो कोई कुट्टे का बच्चा लगता है लेकिन ये तो नीले रंका है मैंने तो इससे पहले कभी भी नीले रंका कुट्टा नहीं देखा इसे घर ले चलता हूँ सुमन तो इसे देखकर बहुत खुश हो जाएगी फिर वा किसान उस बच्चे को निकालता है और अपने साथ लेकर घर की ओर चल देता है अरे सुमन जल्दी बाहर आओ, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या राया हूँ तब ही उसकी पत्मी बाहर आती है और कुटे के बच्चे को किसान के हाथ में देख कर चौँच जाती है हाई, कितना प्यारा है, ये तो नीले रंचा है अजी आपको कहां से मिला, क्या मैं इसे अपने साथ रख सकती हूँ मुझे बच्चपन से एक कुटे के बच्चे को पाले का बहुत शौक था हाँ, हाँ, क्यों नहीं, मैं ऐसे तुम्हारे लिए ही तो लाया हूँ लेकिन ये आपको मिला कहां से? नखेट की तरफ जा रहा था, सभी अचानक गढ़े से इसके रूने की आवास आई मैंने जाकर देखा तो मुझे ये उसमें पड़ा हुआ मिला, ये जरूर भूखा होगा, तुम इसे कुछ खाने को दे दो इतना बोल कर किसान वहां से चला जाता है, फिर सुमन उसकी खूब देख भाल करती है, वह दिन भर उसके साथ खेलता कूटता है सुमन भी उसे पाल्पेट बहुत खुश थी, वह कुटता पूरे गाउं में आकरशन का केंज था, वह जब भी गाउं में भूमने निकल था, सारे गाउं वालों की नजर उसी पर टिक जाती थी क्योंकि किसी ने भी नीले रंग कुटता पहले अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा था अरे हरिया, देख तो, ये उसी किसान का पिल्ला है, तुने कभी नीले रंग का कुटता देखा है क्या? नहीं भाई, मैंने तो पहली बार ऐसा कुट्टा देखा है, लेकिन ये इस किसान को मिला कहां से, इतना अनोखा कुट्टा खरीदने की हैसियत तो इस किसान की है नहीं अरे भाई, इसे तो ये किसी गड़्े में पड़ा हुआ मिला था, मुझे तो लगता है, जरूर ही एकोई जादूई कुट्टा है तुम्हे क्या लगता है? बाजार में इसकी क्या कीमत होगी? भाई ये तो नायाब चीज है ये तो अनमोल होगा इसके हमें मो मांगे पैसे मिलेंगे भाई हर नायाब चीज पर तो सिर्थ हमारा ही अधिकार है देर किस बात की आज रात को ही इसे किसान के घर से चुरा लेंगे रात होने पर किसान और उसकी पत्नी घर में सो रहे होते है तभी ललन और हर्या किसान के घर में घुज जाते हैं और निलो को बहलाने फुसलाने लगते हैं ले ले बैटा बिस्कुट खा ले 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 आजा आजा वह जट से उसे बोरे में कैट कर लेते हैं और वहां से 9-11 हो जाते हैं और भाग कर अपनी घर आ जाते हैं हरिया भाई एक काम तो पूरा हो गया बस अब इसे शहर जाकर किसी को बेचना बाकी है सुब काम में देरी किस बात की हम कल सुबा होता ही इसे शहर जाकर किसी को बैस आएंगे अगर देख तिबह उने पर पेटोनों नीलू को बोरे में डालते हैं और उसे बेचने के लिए निकल पड़ते हैं राफ्ते में उन्हें एक सेट मिलता है उसे उस बोरे में से अजीब अजीब से आवाजे आती है अरे भाई रुको रुको इस बोरे में क्या भर कर ले जा रहे हो भाई ये एक जादूई कुट्टा है ऐसा कुट्टा पूरी दुनिया में केवल एक ही है ऐसा कैसे हो सकता है बाई जरा मुझे भी तो दिखाओ वह सेथ नीलू को देखकर चौंक जाता है तुम्हें इसके लिए सा सोने की मुद्राएं देनी होंगी ठीक है मुझे मन्जूर है लो ये लो तुम्हारी सा मुद्राएं आज से ये कुट्ता मेरा हुआ वही दूसरी तरफ नीलू को घर में ना पाकर सुमन और किसान परिशान हो जाते हैं सुमन का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है नीलू तुम कहां चले गए तुम्हेरे बिनो में कैसे जिऊँगी वापस आ जाओना नीलू अजी मेरे नीलू को कई से भी ढूंड कर लाई है जब तक वह वापस नहीं आएगा मैं खाना नहीं खाओंगी ठीक है ठीक है तुम रोना बंद करो मैं उसे ढूंड कर लाता हूँ फिर किसान गाओं में लोगों से नीलू के बारे में पूछता है अरे भाई मैंने तुम्हारे कुत्ते को देखा था वो ललन और हरिया तुम्हारे गर से बोरे में किसी को बरकर ले जा रहे थे वो अवश्य ही तुम्हारा कुत्ता होगा फिर किसान भागता हुआ ललन के घर जाता है ललन मुझे पता चल गया है तुम ही ने मेरे नीलू को चुराया है उसे अभी के अभी वापस लोटा दो नहीं तो मुख्या से कहकर तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाऊंगा अरे हरिया भाई इसे कैसे पता चल गया मुझे लगता है किसी ने हमें उसे चुराते हुए देख लिया होगा मुझे अभी के अभी मेरा कुटा वापस करो नहीं तो अच्छा नहीं होगा भाई तुम्हारे कुटे को तो हमने सौ मुद्राओं में बेच दिया अग तुम चाहो तो सारी मुद्राएं रख लो और हमें छोड़ दो नहीं नहीं मुझे मेरा कुटा ही चाहिए तुम्हारे पास कल सुबह तक का वक्त है कैसे भी करके उस व्यापारी को ढूंडो और मुझे मेरा कुटा वापस ला कर दो नहीं तो जेल जाने के लिए तयार हो जाओ इतना बोल कर किसान वहां से चला जाता है अरे मर गए रे अब क्या करें ये तो थानेदार की धमकी दे कर गया है ललन भाई मुझे जेल नहीं जाना खुछ करो ना हाई रे अब क्या होगा चलो उस सेट को ढोटते हैं उसे उसके सारे पैसे लोटा कर उस कुट्टे को वापस ले लेंगे वे दूनों सेट की तलाश में निकल पड़ते हैं लेकिन बहुर देर तक ढूनने पर भी उन्हें वह सेट नहीं मिलता ललन भाई यहां तो सेट का कोई नामो निशान ही नहीं है ना जाने अब तक कहा निकल गया होगा अब क्या करें हमरे पास कल सुभा तक का ही वक्त है वो देख . यह तो बिल्कुल किसान के कुत्था जैसा ही लग रहा है तमहारी आखों में मोतिया बिंध हो गया है क्या बेवकूस किसान का कुत्था नीले रंग का था और यह तो भूरे रंग का है क्या तुम्हें नीले और भूरे रंग में फर्क दिखाई नहीं देता अरे तो क्या हुआ अगर हम इसे नीले रंग से रंग दें तो उसके बाद ये हूबहू नीलू जैसा ही दिखेगा बात तो तुम सही कहते हो भाई चलो फिर देर किस बात की अभी इसे पकड़ते हैं फिर वे दोनों उसकुत्ते को पकड़ कर अपने घर ले जाते हैं और नीले रंग का पानी घोल कर इसे उसमें डुबो डुबो कर उसका रंग भी नीला कर देते हैं अरे भाई हरिया ये तो बिलकुल नीलू जैसा ही दिख रहा है फिर अगले दिन वे उसकुत्ते को अपने साथ लेकर किसान की घर जाते हैं अरे भाई मोहन देखो हम तुम्हारे लिए क्या लाए हैं जल्दी आओ तुम्हारा नीलू आपस आ गया है जल्दी आओ किसान और सुमन की खुशी का ठिकाना नहीं रहा लल्लन और हरिया तुमने गुनाह तो बहुत बड़ा किया था लेकिन वक्त रहते तुमने अपनी गल्ती को सिधार लिया इसलिए मुझे तुमसे अब कोई शिकायत नहीं है तुम दोनों जा सकते हो फिर वे दोनों वहां से निकल जाते हैं नीलू तुम वापस आ गए मुझे तुम्हारी कितनी फिक्र हो रही थी कहां चले गए थे तुम हाँ आज की बार मैं तुमें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी मेरा नीलू इतने दिनों बाद घर आया है इतना गंदा भी हो गया है चलो अब हम नहाई नहाई करेंगे फिर सुमन उसे नहलाने लगती है अले मेरा नीलू नहाई नहाई करेगा इतना गंदा हो गया है पानी उसके उपर पढ़ते ही वा कुत्ता छट पटाने लगता है अरे क्या हो अनेलू तुझे तो नहाना बहुत पसंदा आज क्या हो गया तुझे तभी उसका सारा नीला रंग उतरने लगता है अरे ये क्या इसका रंग क्यों उतर रहा है तभी वा कुत्ता गुसे में आकर सुमन को काट लेता है अरे मर्वी रे हाई रे अरे सुनो जी इसने तुम मुझे काट खाया हाई रे अजी सुनते हूँ जल्दी आओ मुझे लगता है ये हमारा नीलू नहीं है देखो इसका तो सारा रंगी उतर गया ये तुमने ठीक नहीं किया ललन अब मुझसे बुरा कोई नहीं होगा फिर किसान गुसे में ललन और हर्या की घर जाता है ए ललन दर्वाजा खूल ए ललन जल्दी दर्वाजा खूल नहीं तो इसे तोड़ दूगा आज तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता अरे मर गह रहे ये तो उसी किसान की आवाद है लगता है इसे हमरी तर्कीब के बारे में पता चल गया अरे क्या हुआ भाई इतने गुसे में क्यूं हो तुमें क्या लगता है मैं बेवकूफ हूँ तुम किसी भी आवारा कुत्ते को नीला रंग चड़ा कर हमें दे दोगे और हम मान लेंगे कि वो नीलू है भाई हमें माफ कर दो हमने उस सेट को ढूनने की बहुत कोशिश की लेकिन उसका कोई नामो निशान नहीं मिला भाई तुम ये सौ मुद्राएं रख लो अब इससे ज्यादा हम तुमारे लिए और कुछ नहीं कर सकते अगर तुम चाहो तो हमें जेल भिजवा दो हम दोनों अपनी गलती की सजा काटने को तयार है किसान उदास हो जाता है और उनसे सौ मुद्राएं लेकर वापस अपने घर आ जाता है मुझे माफ कर दो सुमन मैं तुमारे नीलू का नहीं ढून पाया ये लो ये सौ मुद्राएं हैं नीलू को बेचने पर उन्हें इतने पैसे मिले थे जो उन्होंने मुझे दे दिये हैं उन्हें अपनी गलती का बहुत पच्चतावा है लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता नहीं मेरा नीलू जरूर वापस आएगा हमें काम करते हैं कर सौ मुद्राओं का भोजन खरीद कर गरीबों में बाढ़ देंगे क्या पता उनकी दी हुई दौाओं से हमारा नीलू वापस आ जाए अगले दिन सौबा होने पर वे दोनों उन पैसों से गरीबों में भोजन बाढ़ देते हैं और वापस अपने घर की ओर चल देते हैं तभी उन्हें कुछ आवाजे सुनाई देती हैं वे दोनों चौक जाते हैं अरे ये तो मेरे नीलू की आवाज है नीलू नीलू तुम कहा हो तभी सामने से नीलू भागता हुआ उनके पास आता है नीलू तुम वापस आगे तुम कहां चले गए थे मैं तुम्हारे बिना कितनी उधास हो गए थी किसी ने सची कहा है दुआउं में बहुत शक्ती होती है